हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आपने फेसबुक पर काफ़ी लोगों का देखा होगा कि उनका जो फेसबुक प्रोफाइल है वो लॉक बताता है। अगर आप उनका फोटोज़ देखना चाहो तो फोटोज़ नहीं देख सकते हो, अगर आप उनका फेसबुक डीपी देखना चाहो तो डीपी भी नहीं देख सकते हो, अगर आप उनके बारे में कुछ जानकारी चाहो तो जानकारी भी नहीं निकाल सकते हो। तो आखिर ये सब कुछ होता कैसे है? दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये फेसबुक का अपना ऑफिशियल सेटिंग है और अगर आप भी अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करना चाहते हो तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कैसे अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो यहां पर दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन में फेसबुक को ओपन कर लेना है। फेसबुक ब्राउज़र या फिर फेसबुक लाइट, आप जो भी यूज़ करते हो उसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका फेसबुक यहाँ पर खुल जाएगा। अब यहाँ पर आपको थ्री लाइंस पर क्लिक करना है जहाँ से आप प्रोफाइल में जाते हो अपना। ओके, अब यहाँ पर थ्री लाइंस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी। ओके, तो सिंपल आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स। ओके, सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों, सेटिंग्स के अंदर इतने सारे आपको सेटिंग्स मिलते हैं जो कि आपके काफ़ी यूज़ में आ सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं आपको वन बाय वन नहीं बता सकता, मैं आपको प्रोफाइल लॉक कैसे करना है वो बताने वाला हूँ। अगर आप कमेंट सेक्शन में कहोगे तो मैं आपको इसका एक एक सेटिंग बताऊंगा कि आखिर इसका क्या बेनिफिट है, ये क्या सेटिंग क्या वर्क करता है, सब कुछ मैं आपको इसका बता सकता हूँ। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे तो। ओके, अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे अपने प्रोफाइल को लॉक करना है। यहां पर आप देख सकते हैं audience and visibility. Okay, simple आपको यहां पर प्रोफाइल लॉकिंग पर क्लिक करना है। इसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे सेटिंग है, काफ़ी बेनिफिट्स जो है वो ये सेटिंग्स हमें देते हैं। ओके, तो यहाँ पर प्रोफाइल लॉकिंग पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो lock your profile. Okay, simple आपको लॉक your profile पे क्लिक कर देना है। जस्ट यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर बता रहा है you locked your profile. Okay, यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, अगर आप खुद से ही देखना चाहते हो कि लॉक होने के बाद मेरा प्रोफाइल कैसा दिखेगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है, थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको फिर से प्रोफाइल लॉकिंग पर क्लिक करना है। जस्ट यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर आप अनलॉक करना चाहते हो तो यहाँ पर आप अनलॉक करने का भी ऑप्शन है, तो यहाँ से आप अनलॉक कर सकते हो।
अगर आप देखना चाहते हो कि आपका प्रोफाइल लॉक होने के बाद कैसा दिख रहा है तो यहाँ पर सी योर प्रोफाइल पर आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरा जो प्रोफाइल है कुछ इस तरह से बता रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर, अ, ऐड फ्रेंड का ऑप्शन आएगा, बाकी यहाँ पर बताएगा सत्यम, अ, लॉक्ड हिज प्रोफाइल, और उसके बाद यहाँ पर कुछ मेरा इन्फॉर्मेशन नहीं देख सकता है, मेरा फोटोज़ वगैरह नहीं देख सकता है। यहाँ पर लिखा है Satyam locked his profile. Okay, तो कुछ इस तरह से आप जो वो कर सकते हो। और ये काफ़ी अच्छा है लड़कियों के लिए, क्योंकि काफ़ी लड़कियां अनसिक्योर जो महसूस करती थी पहले, लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ उनके फ्रेंड्स देख सकते हैं और उनके रिलेटिव देख सकते हैं। ओके, बाकी कोई भी नहीं देख पाएगा। तो बहुत ही कमाल का सेटिंग है, बहुत ही अच्छा सेटिंग है, तो आप इसे ऑन करके रख सकते हो अपने फ़ोन में। तो उम्मीद करता हूँ गाइस कि अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसे कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।